हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास नाइन्थ जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर थर्टीन की रिवीजन कराऊँगी, जिसकी डेट थी हमारे पास 3 August 2020। तो आज की वर्कशीट में भी, भी अपनी सर्वसमिका ही करने वाले, लेकिन आज हम अपनी तीसरी सर्वसमिका सीखेंगे, है ना। देखो यहाँ पर आपके पास लिखा है बच्चों, 11 का स्क्वायर माइनस फाइव के स्क्वायर का मान कितना होगा। तो सर है एक जो हमसे इसका मान पूछ रहे हैं, ठीक है। सर ये तो बहुत आसान है, 11 का स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर, तो 11 को दो बार लिख दिया, 5 को दो बार लिख दिया, बीच में माइनस लगा दिया। अब 11 इंटू इलेवन मेरे पास 121 होता है और 5 इंटू फाइव मेरे पास 25 होता है, दोनों को माइनस किया, आंसर आ गया। तो बहुत आसानी से आंसर बता दिया, ठीक है। फिर बहुत बढ़िया सोनू, अब बताओ कि टू टू वन का स्क्वायर माइनस टू वन वन का स्क्वायर का मान कितना होगा। तो जब एक का आंसर दे दिया ना, तो सर ने फिर दूसरा क्वेश्चन पूछा, ठीक है। तो अब क्या पता चला, तो इसने बोला सर इस सवाल के हल में तो समय लगेगा, है ना। तो उसके बाद अरे नहीं सोनू, इसका हल बहुत आसान है, इसका हल इस प्रकार है। तो देखो टू टू वन का स्क्वायर माइनस टू वन वन का स्क्वायर था, तो हमने क्या किया, एक बार इन दोनों को प्लस कर दिया एक ब्रैकेट में, एक बार हमने इन दोनों को माइनस कर दिया एक ब्रैकेट में। तो जो भी प्लस करके आंसर आया और जो भी माइनस करके आंसर आया उन दोनों को इंटू कर दिया। इससे आसान कैसे हुआ, तो पहले तो आपको two two one into two two one करना पड़ता और two one one into two one one करना पड़ता। अब कम से कम इतनी बड़ी मल्टीप्लाई तो नहीं करनी पड़ी, प्लस तो हम आसानी से कर सकते हैं। तो यहीं से हमारी एक सर्वसमिका निकल के आ जाती है, वो क्या आती है, x square minus y square. तो वो क्या होती है, जब भी आपको x square minus y square दिया हो तो आप क्या करो, x plus Y और x minus Y कर दो, एक बार दोनों को प्लस कर दो एक ब्रैकेट में रख के, एक बार दोनों को माइनस कर दो एक ब्रैकेट में रख के, और जो आंसर आए दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है ना। तो ये आपकी तीसरी सर्वसमिका है। चलिए अब इससे रिलेटेड क्वेश्चंस देखते हैं। देखो वो सर्वसमिका ये यहाँ पर लिखी हुई है और चार क्वेश्चंस आपको यहाँ पर दे रखे हैं, ये उदाहरण दे रखे हैं करके। उसके बाद चार क्वेश्चंस करने के लिए भी दिए हैं, तो हम क्वेश्चंस को कर लेते हैं, फिर उदाहरण तो हमारे अपने आप ही हो जाएंगे, ठीक है। देखो फर्स्ट में आपसे कह रहे हैं फोर्टी सेवन का स्क्वायर माइनस फोर्टी थ्री का स्क्वायर। तो अगर मैं यहाँ सर्वसमिका लिखूं तो वो क्या थी, x plus Y और x minus Y, यही थी ना। तो x की जगह फोर्टी सेवन का स्क्वायर, y की जगह फोर्टी थ्री का स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा, तो फोर्टी सेवन प्लस फोर्टी थ्री और फोर्टी सेवन माइनस फोर्टी थ्री, यही करना था। जब हम इन दोनों को प्लस करेंगे तो हमारा आंसर कितना आएगा, नाइन्टी, और इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमारा आंसर फोर आएगा। बस इंटू कर दो, थ्री सिक्सटी आपका आंसर आ गया।
ठीक है ना। चलिए ऐसे दूसरे वाला देखते हैं यहाँ पर। तो हंड्रेड का स्क्वायर और माइनस का नाइन्टी नाइन का स्क्वायर है। तो अगर मैं अपनी सर्वसमिका यहाँ लिखूँ x square minus y square, तो वो होती है x प्लस वाई और x माइनस वाई। ठीक है, x की जगह हंड्रेड का स्क्वायर, y की जगह नाइन्टी नाइन का स्क्वायर। अब x की जगह हंड्रेड, y की जगह नाइन्टी नाइन, x की जगह हंड्रेड, y की जगह नाइन्टी नाइन। ठीक है, इन दोनों को प्लस किया तो वन नाइन्टी नाइन और इन दोनों को माइनस किया तो वन आया। तो जब इंटू किया तो वन नाइन्टी नाइन मेरा आंसर आ गया। तो इतनी बड़ी बड़ी मल्टीप्लाई करने की मुझे जरूरत ही नहीं पड़ी। ठीक है ना। चलिए थर्ड पार्ट हम यहाँ पर करते हैं। देखो यहाँ पर क्या कह रहे हैं, यहाँ आपको ये करके दिया है x प्लस वाई और x minus y, sorry x plus two और x माइनस टू है। तो देखो अब ना आपको अगर मैं अपनी सर्वसमिका पहले यहाँ लिख दूं एक बारी, ये आपके पास सर्वसमिका होती है, है ना। अब आपको ना पता है क्या, ये दोनों ब्रैकेट दे रखे हैं, तो इसका मतलब अब आपको ये लिखना है आंसर के अंदर। तो क्या लिखना है, एक्स स्क्वायर मतलब x का स्क्वायर, वाई स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर, क्योंकि y की जगह हमें यहाँ टू दे रखा है। ठीक है, तो एक्स स्क्वायर माइनस फोर ये आपका आंसर आ गया। तो जब आपको ये वाली साइड दे तो आपको ये वाली साइड लिखनी है, और जब आपको ये वाली साइड दे तो आपको ये वाली साइड लिखनी है। ठीक है, चलिए फोर्थ वाला देखते हैं। तो थ्री एक्स माइनस वन और थ्री एक्स प्लस वन है, तो यहाँ पर भी आपको दूसरी वाली साइड दे रखी है और पहली वाली साइड आपको लिखनी है। अब अगर मैं अपनी सर्वसमिका यहाँ पर ये लिखूं x माइनस वाई और x प्लस वाई, तो वो होती है x square minus y square. तो x है मेरे पास थ्री एक्स, तो थ्री एक्स का स्क्वायर माइनस वाई है मेरे पास वन, तो वन का स्क्वायर। ठीक है ना, तो थ्री एक्स का स्क्वायर मतलब नाइन एक्स का स्क्वायर, क्योंकि ये स्क्वायर दोनों पे है, थ्री पे भी और नाइन पे भी, और वन का स्क्वायर मतलब वन। अभी आगे तो हल नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर नहीं है, तो यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। ठीक है, तो ये जो थर्ड सर्वसमिका थी उस पर ये चार क्वेश्चंस थे, और सेम ऐसे ही आपको यहाँ पर चार उदाहरण दे रखे हैं। दो आपको वो वाले दे रखे हैं जिसमें x प्लस वाई और x माइनस वाई लगाना है, और दो आपको दे रखे हैं जिसमें x square minus y square वो वाली साइड लिखनी है। ठीक है, तो आप उदाहरण भी अच्छे से कीजिएगा और इन क्वेश्चंस को भी अच्छे से कीजिएगा। तो इसी के साथ ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। अब वर्कशीट नंबर 14 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में रिवाइज करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.